नमस्कार दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में तीन और स्टॉक्स के बारे में आज बढ़िया प्राइस एक्षन देखा है वॉल्यूम बढ़िया था साथ ही साथ ट्राइडेंट लिमिटेड में पांच परसेंट का अपर सरकेट स्टॉक ने हिट कर दिया है जानेंगे यह यह ट्राइडेंट लिमिटेड का डेली चार्ट आप देख रहे हैं पांच परसेंट की तेजी आज के दिन शानदार स्टॉक ने यहां पर सरकेट मार्केट क्लोज होते होते भी यहां पर सरकेट ब्रेक नहीं हुआ है पांस दिन की बात करेंगे तो स्टॉक चार परसेंट के रिटर है लेकिन यह टिल डेट पे स्टॉक जो है साथ परसेंट से ज्यादा चलता हुआ दिखा है एक साल की बात करेंगे तो इतना चोटा स्टॉक होने के बावजुद भी एक सो बावन परसेंट ही स्टॉक सो त्रेपन परसेंट के रिटर दिये हैं अलंकि यह कुछ प रुपए का लगबग 12 माई 2021 को उसके बाद स्टॉक काफी ज्यादा करेक्ट हुआ है और बहुत ज्यादा कंसॉल्डेट भी हो चुका है अब लगता है इसका कंसॉल्डेशन पूरा होते हो देखने कमें लगा स्टॉक बने तीन बार सपोर्ट लिया 16 रुपए के प्राइस किया इन्वेस्टर्स को लेकिन यह स्टॉक जो है रीटेल इन्वेस्टर्स के अकाउंट्स में आपको ज्यादा तरह मिलता है नीचे के इस तरह पर कईो ने या बाइंग कर रखा है इसको आप लोग होल्ड करना बेजना मत ही आपको टार्गेट और अच्छे दिखाएगा यहां पर मिल्यूम टार्गेट जो है आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं जो रीसेंट इस टॉक ने जहां पर हडल फेस किया था दो तीन बार वह साड़े सत्रह का लेवल इसके लिए यहां पर नज़र रखें साड़े सत्रह के ऊपर अगर सस्टेन करेगा चूंकि आज स्टॉक पांस परशेंट के सर्किट के साथ बंद हुआ है कल भी तेजी यहां पर जरूर आपको केरी होते वह देखने को मिलेगी साड़े सत्रह के बाद अठारा रुपे तीस पैसे के आसपास एक हडल फेस कर सकता है वहां तक नज़र रखिए उसके बाद इनीस बीस के लेवल भी स्टॉक देरे देरे दिखाएगा तो देगी एकले स्टॉक की बात करें सेंशूरी टेक्स्टाइल काफी दमदार कंपनी है अपने विल्ड की महारती कंपनी है आज के दिने स्टाट वाता स्टॉक साथ चेसों पंदरा रुपे के आसपास सारी की सारी तेजी सारे गेंस साथ से आठ परशेंट के इंट्राडे हाइज स्टॉक ने लगाए हैं थोड़ा समय और यहां वेट करिए तो आप आपको स्टॉक पहुने साथ सो से लेके साथ सो के टार्गेट बे जल्दी दिखाएगा तो देगी ओपन किया है मैंने डेली चार्ट सेंचुरी टेक्स्ट साथ सायल का डेली चार्ट पर आपको कोई भी हर्डल दिखाई नहीं दे रहे हैं लगातार स्टॉक अपरेल के बाद शांदार प्रफॉर्म करना साड़े चार्ट सो के लेवल से अपरेल के बाद अब तक दाई से तीन महीनों में स्टॉक जो है साड़े 600 के लेवल दिखा है वीकली चार्ट पर आप देखेंगे तो स्टॉक ने आज एक्जेक्ली पॉइंट पर क्लोजिंग दी है जो कि इसका प्री कोईड लेवल आप इसको कई है क्योंकि यह लेवल करीब मार्च 2020 का है उसके बाद स्टॉक तेजी से फिसला था तो प्री कोईड लेवल पर स्ट आएंगे खेर मतली चार्ट से बैतर है कि वीकली चार्ट की ही बात करें विकली चार्ट पर और अच्छे टार्गेट आपको यह बनते वे देखने को मिलेंगे एक हर्डल भी इसी फेज में स्टॉक जो फेज किया था जो कि स्टॉक ने सपोर्ट लिया था इस लेवल पर सा 960 रुपए के उपर नजर रखे यहां स्टॉक सस्टेन करके टिकता है तो फिर ब्रेक आउट देगा जो कि इसको शॉर्ट ट्रम में करीब 700 रुपए पर लेजाने की ट्राइप पूरा करेगा तो दीगी अब बात करते हैं अगले स्टॉक की फाइनल स्टॉक की सिरी दिग करिए पोजिशनली कम से कम दो दो से तीन में होल्ड करिए तो आपको सो से उपर के लेवल इस टॉक दिखा देगा तो उस चीज के लिए आप यहां पर ध्यान रखे तो देगे एक काफी शांदार इस्ट्रक्टर आप देखेंगे स्क्रीम पे सुबह स्टार्टिंग होती ह स्टॉक की लगबग फ्लैट के आसपास कल के क्लोजिंग के बाद और धीर धीरे जो है क्यूमिलेशन जारी रहता है और स्टॉक मेंटेन करता है और लास्ट के दस से पंदरा मिनट अब इतनी तेज एक बाइंग इसमें आते भी देखने शार्प स्पाइक आप इसको कह सकत जरहें तर देखें पर स्कृषद और चलता है छुड़ा तरतर iba झरुल लेकिन और ट्रेंड इसका पोजिटव आप और लगातार जहां बॉट् देख रहे हैं साथ ही बात करें रिसेंट हाइज जो कि स्टॉक ने लास्ट मन्त में लगाए थे 94 रुपीज के इवेंच्वली स्टॉक आपको वहीं जाते वह देख रहे हैं कंसोलिडेशन जो है लगता है पूरा हो चुका है क्योंकि इस सारे कंसोलिडेशन लेवल के ऊपर स्टॉक नहीं ग्रीन केंडल आप देख रहे हैं क्लोजिंग दी है 94 के लिए नजर रखिए यह टार्गेट भी जल्दी स्टॉक निकालेगा और उसके बाद वीकली चार्ट पे और और ट्रेंड पॉजिटिव मंतली चार्ट भी खैर स्टॉक और टाइम हाइस पर यह इसलि आज के दिन जहां पर कुछ ना कुछ अपडेट थी वीडियो अच्छा लगा तो से लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना धन्यवाद